हेलो अस्सलाम दोस्तों तो यार क्या हाल है? आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ सैम्पलिंग, ठीक है। अब यहाँ पर दो तरह की सैम्पलिंग होती है स्टेटिस्टिक्स में, दो तरह की सैम्पलिंग होती है, एक होती है random सैम्पलिंग, दूसरी होती है non random सैम्पलिंग, ठीक है। अब ये मैं उससे पहले आपको बताऊँ कि random सैम्पलिंग या non random सैम्पलिंग क्या होती है। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि सैम्पलिंग, सैंपल और पॉपुलेशन क्या होती है, ठीक है। पॉपुलेशन कोई भी ग्रुप जिसमें आइटम्स का ग्रुप या ऑब्जेक्ट्स का ग्रुप या पीपल का ग्रुप को, हुजूम को हम बेसिकली पॉपुलेशन कहते हैं, ठीक है, इन सिंपल इन शॉर्ट। और सैंपल कहते हैं अगर उस पॉपुलेशन में कुछ हम चीज़ें, आइटम्स, पीपल या सेलेक्ट करें और उन सेलेक्टेड लोगों को एनालाइज करें और उसकी बेसिस पे जो है पॉपुलेशन का रिजल्ट निकालें, तो उस चीज़ को हम कहेंगे सैंपल, ठीक है। अब सैम्पलिंग क्या होता है? सैम्पलिंग इज़ अ प्रोसेस, ठीक है। ये एक प्रोसेस होता है selecting the samples from the items, from the from the group of items या फ्रॉम द पॉपुलेशन, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम सैम्पलिंग कहते हैं, ठीक है। अब random सैम्पलिंग यानी कि रैंडमली आप किस तरह सिलेक्शन कर रहे होते हो पॉपुलेशन में से, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर जो भी आप सिलेक्शन कर रहे होते हो वो सब, उन सब के पास, उन पॉपुलेशन में जो भी आइटम्स वगैरह होते हैं या जो भी लोग वगैरह होते हैं उस पॉपुलेशन में, उन सब के पास इक्वल चांस होते हैं फॉर बीइंग सेलेक्टेड, ठीक है। उन उनके पास उनके पास जो सैंपल में आने का जो चांस होता है सबके पास इक्वल होता है, ठीक है। और इसी के साथ ही वहाँ पे जितने भी इंडिविजुअल्स होते हैं या जितने भी आइटम्स होते हैं वो सब होमोजीनियस होते हैं, यानी कि एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे non random सैम्पलिंग की, ठीक है। अब every member doesn't have a equal chance, member should fulfil certain criteria, we may have obtain a very representative sample, ठीक है। अब non random सैम्पलिंग में आप जो है अपने अपने परसेप्शन के हिसाब से सिलेक्शन कर रहे होते हो और वहाँ पे जो भी पॉपुलेशन के अंदर जो भी आइटम्स वगैरह होते हैं, जो भी लोग जो लोग होते हैं, तो आप जो है उनको या उनके पास जो है वो इक्वल चांस नहीं होता, ठीक है। इसके अलावा उनको सर्टन क्राइटेरिया फुलफिल करना पड़ता है। अब जैसे फॉर एग्जांपल आप पॉपुलेशन में से आ, कुछ लोग सिलेक्शन करनी है, ठीक है। अब आप non random सैम्पलिंग करते जा रहे हो तो आपने कुछ टेस्ट वगैरह रख रख दिए कि भाई जो जो बंदा ये टेस्ट पास करेगा वो ही सिर्फ जा सकेगा सैंपल में। अब जाहिर सी बात है हर बंदा तो नहीं पास कर सकेगा, ठीक है। So this is the non random sampling. अब हम पढ़ेंगे random सैम्पलिंग के क्या क्या मेथड्स होते हैं, ठीक है। पहला होता है सिंपल random सैम्पलिंग। अब ये सिंपल random सैम्पलिंग क्या होती है? When the population is homogeneous, then we use this type of sampling. Every member of the population have equal and independent chance of being selected. Larger a number of sample is in size and more likely to be uh, is to it is to represent the population, ठीक है। सैंपल बेसिक बेसिकली पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, ठीक है।
तो यहाँ पर सिंपल random सैम्पलिंग में तमाम लोग जो है या तमाम आइटम्स जो हैं एक पॉपुलेशन के अंदर वो सब होमोजीनियस होते हैं, यानी कि सिमिलर होते हैं, ठीक है? उनकी सिमिलैरिटी ज़्यादा होती है और सबके पास जो है इक्वल चांस होता है सेलेक्ट होने का, ठीक है? किसमें? सैंपल में सेलेक्ट होने का सबके पास इक्वल चांस होता है, ठीक है? और यहाँ पर जितना बड़ा आप सैंपल बनाओगे उतना ज़्यादा वो रिप्रेजेंट करेगा पॉपुलेशन को, ठीक है? फिर हम फिर आ जाता है हमारा स्टे स्ट्रेटिफाइड random सैम्पलिंग। अब ये तब होता है जब हमारे पास जो पॉपुलेशन है वो हेट्रोजीनियस हो, हेट्रोजीनियस हो यानी कि सिमिलर ना हो, सब एक दूसरे से अलग हो यूनिट्स। तो आप उसको किस तरह सैंपल, आप इसको किस तरह उसकी सैम्पलिंग करोगे? तो सबसे पहले आप जो है उनके छोटे छोटे ग्रुप्स बना दोगे, ठीक है? जैसे फॉर एग्जांपल एक पॉपुलेशन के अंदर अब ये नहीं हो सकता कि मतलब हर इंडिविजुअल एक, एक सिंगल इंडिविजुअल दूसरे सिंगल इंडिविजुअल से अलग हो। हो सकता है कि वहाँ उस पॉपुलेशन के अंदर कुछ आइटम, पांच आइटम एक जैसे हों, अगले दस आइटम दूसरे मतलब एक जैसे हों, ठीक है? तो आप क्या करोगे, जो जो आइटम्स उस पॉपुलेशन के अंदर एक जैसे हों उनका आप ग्रुप बना लोगे, ठीक है? तो उस पॉपुलेशन को हमने डिवाइड कर दिया छोटे छोटे ग्रुप्स में, ठीक है? अब फिर उन छोटे छोटे ग्रुप्स में से आप उनके Samples निकालोगे, फिर उनके बाद उनकी जो उनके ऊपर एक्सपेरिमेंट करोगे और फिर वो पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर रहे होंगे, ठीक है? तो this is stratified random sampling where you make little groups of the homogeneous homogeneous items in the population जो कि एक, एक, एक जैसे हो, ठीक है? अगर uh, नहीं समझ में आया तो मैं आपको एक एग्जांपल लेकर समझाता हूँ, ठीक है? अब फॉर एग्जांपल एक पॉपुलेशन है, ठीक है? उसके अंदर पांच लोग हैं, उस एक पॉपुलेशन है उसके अंदर समझें कि पचास लोग हैं, ठीक है? तो उनमें से उन पचास में से कुछ आ, कुछ तीस लोगों ने येलो हैट पहनी हुई है, ठीक है? और वो लोग उन लोगों को जो है उन लोगों को जो है वो येलो कलर पसंद है, ठीक है? अब उन अब बचे कितने, बीस, बीस में से पाँच लोगों ने रेड हैट पहनी हुई है उनको और, और उनको जो है वो रेड कलर पसंद है, ठीक है? अब बाकी जो पंद्रह हैं उन्होंने ब्लू हैट पहनी हुई है और उनको जो है ब्लू हैट ब्लू कलर पसंद है, ठीक है? तो आप कितना ग्रुप बनाओगे, एक येलो वालों का ग्रुप बना लोगे, एक ब्लू वालों का ग्रुप बना लोगे और एक रेड वालों का ग्रुप बना लोगे, जिसमें रेड हैट वाले होंगे एक ग्रुप में, जो येलो हैट वाले होंगे जिनको येलो कलर पसंद होगा, और दूसरे ग्रुप में आ, हमारे जो है ब्लू हैट वाले होंगे और उनको जो है ब्लू कलर पसंद होगा, ठीक है? अब हमने ग्रुप बना लिया। अब उन ग्रुपिंग में से आप जो है सैम्पलिंग करोगे, ठीक है? यानी कि दो यहाँ से ग्रुप इस ग्रुप में से ले लिए, दो उस ग्रुप में से ले ले लिए और दो इस ग्रुप में से ले लिए, ठीक है? और फिर उनके उनके ऊपर जो एक्सपेरिमेंट होगा वो भी अलग से ही होगा, ठीक है? तो this is stratified random sampling. Strata कहते हैं किसी को मतलब ग्रुप्स में डिवाइड करने को, छोटे छोटे ग्रुप में डिवाइड करने को स्ट्राटा कहते हैं।
और ये तब होता है जब हमारे पास पॉपुलेशन हेट्रोजीनियस हो, यानी कि सिमिलैरिटी ना हो उनके अंदर, ठीक है। फिर आता है systematic sampling. This type of sampling is design, sorry, this type of sample design is appropriate when the when the complete up to date list of the respondent is available. Every ninth uh, individual in the population list is selected, ठीक है। इफ़ यहाँ पे हमारे पास एग्जांपल भी दी गई है, लेकिन पहले मैं आपको डेफिनेशन एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये वो ये ये जो सिस्टमेटिक सैम्पलिंग है ये तब काम आती है जब हमारे पास पॉपुलेशन के अंदर जितने भी पीपल हैं, जितने भी आइटम्स हैं, उनकी उनकी तमाम की हमारे पास सैम्पलिंग फ्रेम मौजूद हो, ठीक है। सैम्पलिंग फ्रेम बोले तो लिस्ट मौजूद हो, ठीक है। हमारे पास पूरी लिस्ट मौजूद हो कि हमारे पास कितने कितने लोग हैं और उन, उन, उनकी पूरी डिटेल हमारे पास मौजूद हो। तो फिर हम क्या करते हैं, उस पूरी डिटेल में से हम एक सिस्टम बना लेते हैं कि भाई हम जो है हर आ, क्या कहते हैं, हर आठ आठवां बंदा छोड़ छोड़ के नौवां बंदा सेलेक्ट करेंगे। तो आप इस तरह सिलेक्शन करते हो, तो इस टाइप को सिलेक्शन को हम कहते हैं random सॉरी सिस्टमेटिक सैम्पलिंग, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास एग्जाम्पल दी गई है, ठीक है। जैसे for example population list of 5000 to a sample of 500, a researcher would select every 10th name on the list, ठीक है। यानी कि हर हर नवा बंदा छोड़ के दसवां बंदे को सेलेक्ट कर दिया। अब हम बात करते हैं क्लस्टर्स random सैम्पलिंग, ठीक है। अब when the population is spread over the large geographic area, the long distance travel, then we use this type of sampling. In cluster sampling, the group is on the basis of similar geographic or administrative boundaries, while in cluster sampling, a random sample of cluster selected first and then a random sample is selected from the selected clusters, ठीक है। अब क्या होता है कि आपकी जो पॉपुलेशन है, एक एक जो है वो इस्लामाबाद में, ठीक है, जिसके आप जिसको आपने जो है रिसर्च करना है, और दूसरी जो है वो दूसरी सेम पॉपुलेशन है, होमोजीनियस है, ठीक है, लेकिन दूर दूर जगह पे कोई जोग्राफिकली, ठीक है, जोग्राफिकली हम बात करें तो उनकी जो प्लेसेस है काफ़ी दूर दूर हैं एक दूसरे से, ठीक है। एक एक इस्लामाबाद में, कराची में, ठीक है, और एक पंजाब में। अब आप क्या करोगे, उनको जो है क्लस्टर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे। इनका एक जो पंजाब में पॉपुलेशन अवेलेबल है उनको एक क्लस्टर बना लिया, जो उसमें उनका एक क्लस्टर बना लिया, ठीक है। और फिर एक क्लस्टर में आप जो है वो एक क्लस्टर बना लिया तो वो आपकी पॉपुलेशन हो गई, ठीक है। वैसे आपकी पॉपुलेशन इससे ज़्यादा भी हो सकती है, लेकिन आपने उस पॉपुलेशन को कम से कम करके एक क्लस्टर बना लिया, क्योंकि आप जो है बाउंड्रीज, ज्योग्राफिकली बाउंड्रीज से आप लिमिटेड थे, ठीक है। मतलब आप आ, मतलब आप जो है वो इन इस पूरी पॉपुलेशन को कवर नहीं कर पा रहे थे, तो जिसकी वजह से आपने उस, उसका एक छोटा सा क्लस्टर बना लिया। अब उस क्लस्टर में से आपने जो है सैम्पलिंग कर ली, ठीक है। तो इस तरह की सैम्पल को हम कहते हैं क्लस्टर random सैम्पलिंग, ठीक है।
फिर आती है two stage sampling. It is useful to combine the cluster with the sample random sampling. For example, rather than uh, randomly selecting 100 students from a population of 3000 ninth graders located in 100 class, and researcher might decide to select 25 classes randomly from the population and 100 classes and then randomly selecting four students from each class. ठीक है, अब फॉर एग्जांपल अब यहाँ पर आप क्या करते हो, यहाँ पे टू स्टेज का मतलब है कि पहले आप जो है पहले आप अपनी जो है पॉपुलेशन सेलेक्ट करते हो, ठीक है, फिर पॉपुलेशन में से आप सैम्पलिंग करते हो। फॉर एग्जांपल आपको पता है कि आप आपको पता है कि यहाँ पर समझिए कि फाइव थाउजेंड क्लासेस हैं, ठीक है, तो आपने क्या किया, रैंडमली फाइव थाउजेंड में से पहले पहले क्लासेस का पॉपुलेशन का आपने सैंपल मतलब पूरी बिग पॉपुलेशन को आपने कन्वर्ट किया छोटी पॉपुलेशन में, ठीक है। तो फाइव थाउजेंड क्लासेस हैं, फाइव थाउजेंड में से आपने कुछ randomly three hundred classes select की। अब उन थ्री हंड्रेड क्लासेस जो आपने सेलेक्ट की है उनकी अगर आप सैम्पलिंग करोगे तो इसको हम कहेंगे टू स्टेज सैम्पलिंग। अब इसको टू स्टेज सैम्पलिंग इसलिए कहा जाता है क्योंकि आपने यहाँ पर सैम्पलिंग जो है वो दो स्टेजेस पे हो रही है। पहले आप पॉपुलेशन को छोटा कर रहे हो, ठीक है, तो यहाँ पर भी आप जो है सैंपल रैंडमली सेलेक्ट कर रहे हो, ठीक है, मतलब एक तरह से ये इसको कह सकते हैं। जैसे आप पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन की भी आपने पॉपुलेशन निकाल ली, मतलब पॉपुलेशन में से भी आपने सिलेक्शन कर ली कुछ पॉपुलेशन की कि भाई ये ये क्लास है, ये ये क्लास जो है मैं आपको रैंडमली सेलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। फिर जो सेलेक्टेड क्लास है उनमें से आपने सैम्पलिंग की, तो यानी कि पहले आप दो तरह आपने यहाँ पे दो दफ़ा सिलेक्शन की, पहले आपने पॉपुलेशन को छोटा करने के लिए सिलेक्शन की और फिर आपने सैम्पलिंग के लिए सिलेक्शन की, ठीक है, और दोनों तरह की दोनों सिलेक्शन आपने रैंडमली की, ठीक है, तो जिसकी वजह से इसको हम टू स्टेज सैम्पलिंग कह रहे होते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं हमारी non random sampling मेथड्स की। तो सबसे पहले आता है इंसिडेंटल और एक्सीडेंटल असाइनमेंट्स, ठीक है। The term incidental और accidental apply to those samples that are taken because they are most frequently available. For example, this refers to the group which are used as samples of population because researchers unable to employ more uh, acceptable sampling methods. It is frequently used in behavioral sciences. ठीक है, अब एक्सीडेंट इंसिडेंटल और एक्सीडेंटल में आप क्या करते हो, जो आपको जो है मोस्ट फ्रिक्वेंटली अवेलेबल Samples मिलते हैं आप उन्हें ही uh, उनके ऊपर ही जो है वो एक्सपेरिमेंट uh, करते हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे uh, यहाँ पर जैसे फॉर एग्जांपल आपको कुछ पाकिस्तान में कुछ चाइनीज़ लोग ढूंढने हैं, ठीक है। अब आपको पता है कि भाई चाइ अगर मैं क्या कहते हैं अनाउंसमेंट करता हूँ कि मुझे कुछ चाइनीज़ लोग चाहिए, तो ये ये चाइनीज़ लोग हैं जो कि पिछले पहली दफ़ा भी आए थे मेरे पास जब मैंने कुछ एक्सपेरिमेंट किया था, तो अब इस दफ़ा भी वो इजीली आ जाएंगे। तो अब जो है वो आप आराम से अनाउंसमेंट करते हो और फिर वही उन्हीं को ही बुला लेते हो, यानी कि वो मोस्ट फ्रिक्वेंटली अवेलेबल हैं आपके लिए, ठीक है, और आपके लिए काफ़ी मतलब आसानी से मिल जाते हैं आपको। तो ये एक तो इसे हम कहते हैं एक्सीडेंटल या इंसिडेंटल सैम्पलिंग, ठीक है।
फिर आते हैं हमारे जजमेंट सैम्पलिंग। अब this involves selection of a group from population on the basis of available information through it is to be representative to a total population. Inferential statistics cannot used for the observation of this sampling, so generation generalization is not possible. ठीक है, अब देखिए random जजमेंट सैम्पलिंग क्या होता है कि आपके पास जितने भी पॉपुलेशन के अंदर जितने भी लोग या आइटम्स मौजूद है, आपके पास उनकी डिटेल मौजूद हुई होती है, ठीक है, कि भाई इसके पास ये ये क्वालिफिकेशन है, ये आ, ये फॉर एग्जांपल पॉपुलेशन जो है वो उसमें पीपल है, ठीक है, लोग हैं, तो आपको पता चलता है कि भाई इसकी एथनिसिटी ये है, ठीक है, और आ, इसकी जो एथनिसिटी है, इसकी क्वालिफिकेशन ये है, ठीक है, ये यहाँ यहाँ से आया है, ये इस इस बैकग्राउंड का है, ठीक है। तो आप क्या करते हो, आपके पास जो डिटेल अवेलेबल है तो आप उस डिटेल से जो है वो सिलेक्शन कर रहे होते हो कि भाई मैंने मुझे ऐसे ऐसे बंदे चाहिए, तो ये बंदा जो है वो काफ़ी क्लोज है कि जिस मतलब मुझे ऐसा बंदा चाहिए ये जो इन इन चीज़ों पे पूरा उतरे, ठीक है। और आपको पता चलता है कि भाई ये बंदा है, ये बंदा है, ये बंदा है, तो फिर आप जो है वो उनकी समझे रेज़्यूमे आपके पास है, ठीक है, रेज़्यूमे देख के आप जो है सिलेक्शन कर रहे होते हो, ठीक है। So this is judgmental sampling in which you जज peoples and on the basis of that you select them into into your sample, ठीक है। फिर आता है पर्पोसिव सैम्पलिंग। उसमें आप क्या करते हो, उसमें आपके पास जो है लोगों की डिटेल मौजूद नहीं होती है, ठीक है, आपके पास उनकी समझे रेज़्यूमे नहीं होती है। और फॉर एग्जांपल इसको हम एक एक सिंपल एग्जांपल ये ले सकते हैं कि जैसे एक हायरिंग मैनेजर है, ठीक है, अब वहाँ पे इतने सारे लोग बैठे हुए हैं, काफ़ी मतलब लोग आए एम्प्लॉयमेंट के लिए, अब वो बाहर निकलता है, शक्ल देखता है सबको और अपने पर्सनल ओपिनियन की बेसिस पे उनको सेलेक्ट कर रहा होता है, ठीक है। तो ये हो गई हमारी पर्पोसिव सैम्पलिंग। अब फिर से आप पीछे आते हैं जजमेंटल सैम्पलिंग। अब उनके पास अब वहाँ फिर से समझें कि मैनेजर बाहर गया और वो अपने एम्प्लॉयज़ मतलब लोग को अप्लीकेंट को सिलेक्शन करने के लिए, ठीक है, और उसके पास वो लिस्ट है। अब वो क्या करेगा, सबकी रेज्यूमे मैच करेगा कि भाई हाँ ये ये पूरा उतरता है नहीं उतरता है क्राइटेरिया पर, तो फिर उस बेसिस पे अगर वो जो सिलेक्शन होगी उसको हम कहेंगे जजमेंटल सिलेक्शन, ठीक है, या जजमेंट सैम्पलिंग, क्योंकि वो जज कर रहा है पहले कि ये इस बंदा अच्छा है नहीं है, फिर सेलेक्ट कर रहा है। और पर्पोसिव पर्पोसिव यानी कि वो अपने पर्सनल ओपिनियन से अब वो लोगों की सिलेक्शन कर रहा है, ठीक है। तो पर्पोसिव को हम ये कह सकते हैं कि ये सब्जेक्टिव है और ये थोड़ी बहुत मतलब ऑब्जेक्टिव अप्रोच है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कोटा सैम्पलिंग, ठीक है। This combines the both uh, judgment and prob- probability sampling. The population is classified into several categories. It is most frequently used in social surveys. ठीक है, अब इसमें आप क्या करते हो, इसमें आप जो जजमेंट का भी इस्तेमाल करते हो और साथ साथ जो है वो थोड़ी थोड़ी बहुत उनके मतलब इनको जो है इक्वल चांस भी देते हो सिलेक्शन करने का, ठीक है। और यहाँ पे पॉपुलेशन जो है सेवरल कैटेगरीज में डिस्ट्रीब्यूट होती है। तो आ, जैसे फॉर एग्जांपल आपको लोगों से सर्वे लेना है, ठीक है? तो आपने कहा कि भाई आ, मैं जो है वो यूनिवर्सिटी मुझे मुझे जो है आ, ये ये पर्सन जो है समझे सी जो क्वालिफाइड है मैं उनसे मुझे सर्वे लेना है, ठीक है? अब ज़ाहिर सी बात है आप तमाम आप, आप पूरे तमाम सी ए से तो नहीं ले पाओगे, ठीक है? तो आप देखोगे कि भाई जो बंदा अब आपको चाहिए कोई ऐसा बंदा जो जो सी ए क्वालिफाइड भी हो और उसके जो स्किल्स हैं वो भी अच्छे हो। तो फिर आप देखोगे कि भाई हाँ ये पहले आप कॉपी लेके आओगे, ठीक है, देखोगे हाँ ये इनका क्राइटेरिया पे उतर पूरा उतरता है या नहीं उतरता, ठीक है, और उसके पास इस चीज़ की नॉलेज है, इसके पास इस चीज़ का एक्सपीरियंस है नहीं है, ठीक है, उसके बाद आप उनसे सर्वे लोगे। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि यहाँ पर आप जो है ऑब्जेक्टिव अप्रोच भी जा रहे हो, यानी कि आप आप, आप जो है वो देख रहे हो कि बंदा जो है आप जज कर रहे हो उस बंदे को, ठीक है, कि बंदा जो इस क्राइटेरिया पे पूरा उतरता है नहीं उतरता है, ठीक है। इसके अलावा आप जो है जितने लोग हैं उनको, जितने सीए के लोग हैं उनको आप इक्वल चांस भी दे रहे हो, ठीक है। तो उसको हम कहते हैं quota sampling, but this is non random sampling, ये random सैम्पलिंग नहीं है, this is non random, क्योंकि आप स्टिल यू आर जजिंग, ठीक है। फिर आता है कन्वीनियंट सैंपल। अब जो सैंपल आपके पास, ये ये बिल्कुल सिंपल है, जो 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 सैंपल आपके पास या जो पॉपुलेशन या जो लोग आपके पास जो है ईजिली अवेलेबल हो या कन्वीनियंट कन्वेंस कन्वीनियंटली अवेलेबल हो, आप उनको जो है सैंपल में सेलेक्ट करते हो, ठीक है। जिससे comprises of a group of individual who are conveniently available to for study, ठीक है। So this is it, thank you very much for watching this video, have a great day and अल्लाह हाफिज़।